नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal पटेल और आज हम देखेंगे 11 दिसंबर फ्राइडे इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। पेज वन पर सिर्फ एक काम की चीज़ है, इंटरनेशनल रिलेशन और इंटरनल सिक्योरिटी। 1999 में यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल यानी UNSC वो एक रेजोल्यूशन लेके आती है जिसका नंबर याद रखना है 1267, 1267। ये रेजोल्यूशन में कुछ उस ज़माने में अलकायदा, बिन लादेन, इन सब के सामने सैंक्शन यानी प्रतिबंध लगाए गए, उनकी मिल्कतों पर जब्ती, उनके ट्रैवल पर बैन, वो कोई हथियार नहीं खरीद सकते, ऐसे सब नियम। और आगे चलते चलते ये UNSC रेजोल्यूशन नंबर 1267 की सैंक्शंस कमेटी वो अलग-अलग आतंकवादियों पर इस प्रकार के नियम लगाती रहती। कंट्रोवर्सी में अब इसलिए आ गया क्योंकि पाकिस्तान का एक आतंकवादी ज़कीउर रहमान लखवी, जिसने 26/11 मुंबई आतंकी हमलों का वो मास्टरमाइंड था, उसके ऊपर इस टपा-, प्रकार के सब बैन लगे थे। लेकिन अब पाकिस्तान सरकार उसको करीब 1.5 लाख रुपए का मंथली कुछ पैकेज दे रही है, तो ये कंट्रोवर्सी चल रही है। उसके अलावा पेज वन पर सब ड्राफ्ट टाइप की चीज़ें कि कोविड पेंडेमिक के चलते लोग, सर्विस सेक्टर के लोग घर से काम कर रहे हैं, वर्क फ्रॉम होम, तो उन्होंने हर हफ्ते मैक्सिमम 48 आवर से ज़्यादा काम नहीं करवा सकते और ये घंटे से ये घंटे तक काम कर सकते हैं, इस टाइप के कुछ नियम सरकार बनाने जा रही है। यानी भविष्यकाल, फ्यूचर में कुछ सोच रहे हैं, अभी ये बना नहीं, तो जब तक बने नहीं तो बॉल बाय बॉल कमेंट्री में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। सो मूव फॉरवर्ड। उसी प्रकार की बॉल बाय बॉल कमेंट्री में कि Parliament बिल्डिंग का Bhumi Pujan किया गया, किसानों के साथ मंत्रणा जारी है, ये सब बॉल बाय बॉल चीज़ें काम की नहीं, आगे बढ़ो। तो पेज वन ख़त्म। पेज टू कुछ काम का नहीं, पेज थ्री आज कुछ काम का नहीं, पेज फोर भी कुछ काम का नहीं आया, पेज फाइव सरकारी विज्ञापन में कुछ काम का नहीं आया, पेज सिक्स राशि भविष्य कुछ काम का नहीं, पेज सेवन, पेज सेवन पर एजुकेशन के एक समाचार, जेईई मेन एग्जाम में कुछ रिफॉर्म्स। पहले साल में ये दो बार ली जाती थी, सरकार सोच रही है अगले साल से इसको चार बार लिया जाए और चार में से जो बेस्ट स्कोर आए उसको आप कंसिडर कर सकते हैं। पहले 90 क्वेश्चन रहते थे एग्जाम में, उसको अब कि 90 क्वेश्चन ही रहेंगे, लेकिन आप कोई भी 75 अटेम्प्ट करो, क्योंकि हो सकता है आपके स्कूल बोर्ड में वो सब सिलेबस ख़त्म नहीं किया हो बिकॉज ऑफ कोरोना, तो रियायती दे गई। खैर पर एमसीक्यू के हिसाब से अपनी UPSC एग्जाम में तो ये काम करना। पर्सन इन न्यूज़ में एक अस्ताद देबू नाम के कंटेम्पररी इंडियन डांसर का देहांत हुआ। फिर गल्फ ऑफ कच्छ गुजरात में उधर एक मरीन नेशनल पार्क है, उसके अंदर ही एक पिरोटन कोरल आइलैंड है जो कि 2010 से टूरिज्म बंद किया था कि इधर इकोलॉजिकल सेंसिटिविटी हमने बरकरार रखनी है, लेकिन फिर अब सरकार सोच रही है इसको वापस खोलेंगे। तो places in news for environment, आपने देखा होगा 2020 की प्रीलिम में भी बहुत सारे अतरंगी इधर उधर के नेशनल पार्क्स पूछ लिए थे, तो ये marine national park Gujarat gulf of Kutch Jamnagar के करीब है और वहाँ पिरोटन आइलैंड कोरल आइलैंड है, इतना हमने याद रखना है। फिर चले हम लोग पेज एट जो कि है कॉलम्स। पेज एट पर आज कुछ भी काम का नहीं है। लेफ्ट साइड के जो दो दो पैराग्राफ वाले कॉलम होते हैं वो वही सब फार्मर वाली बात जारी है, फिर कर्नाटक के अंदर गौ हत्या के खिलाफ जो बिल बना उसके बारे में कुछ चर्चा, और फिर बड़े कॉलम्स में वही सब फार्मर की बातें, और जो एक दो दिन पहले हिंदी कवि मंगलेश डबराल का देहांत हुआ था तो उनकी श्रद्धांजलि की कॉलम। फिर हम चले पेज नाइन पर। पेज नाइन पर याद करो, एक दो दिन पहले नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत, जो कि एक आईएएस ऑफिसर, उन्होंने बयान दिया था कि भारत में बहुत ज़्यादा डेमोक्रेसी हो गई है, टू मच डेमोक्रेसी, जिसके चलते हम एग्रीकल्चर, लेबर, कुछ भी कानून में रिफॉर्म करना चाहते हैं, बहुत सारे लोग विरोध करते हैं और अच्छे से काम करने में मुश्किल आ रही है। और उसके बाद स्वाभाविक है बहुत सारे कॉलमनिस्ट ने उसका विरोध किया था। तो अब अमिताभ कांत ने खुद अपने डिफेंस में आकर कॉलम लिखा है। वैसे पूरा कॉलम काम का नहीं, उसका जिस्ट एक दो लाइन में आपको समझना हो। बात यह है, अमिताभ कांत ये कहते हैं कि डेमोक्रेसी में सबसे कंसल्टेशन करना चाहिए, वो बात सही है, और सरकार ने कंसल्टेशन ये किसान कानून बनाने से पहले भी किए थे। उन्होंने सब गिनवाए कि साल 2002 से लेके 6, 7, 10 अलग अलग बहुत सारे model APMC reform act, model contract farming act बनाकर उस पहले मतलब प्लानिंग कमीशन ने सजेस्ट किए थे, फिर नीति आयोग ने सजेस्ट किए थे, और केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को बोला था अपनी अपनी विधानसभा में पास करो, लेकिन बहुत कम जगह पर ये अच्छे से रिफॉर्म लागू हुआ। तो फाइनली यूनियन गवर्नमेंट ने इसको खुद लागू करना पड़ा। और दूसरा कि ये जो रिफॉर्म्स लिए गए हैं जो भी एपीएमसी वगैरह में, तो M S Swaminathan committee, Ashok Gulati और बहुत रमेश चंद और बहुत सारे ऐसे अलग-अलग विशेषज्ञ जिनकी कमेटी रिपोर्ट के हिसाब से ये कानूनों में सुधार लिए गए थे। और मैंने जो ये बात कही थी कि भारत में बहुत ज़्यादा डेमोक्रेसी हो गई है, वो मेरे बयान को आउट ऑफ कंटेक्स्ट लिया गया है। अमिताभ कांत का ये कहना है कि आज सोशल मीडिया का ज़माना है, तो कोई भी न्यूज़पेपर वाले भी पूरी क्या बात हुई वो दो, दो तीन पैराग्राफ अच्छे से समझाने की जगह उसकी क्लिक बेट हेडलाइन क्या बन जाए, उसमें से हमें 120 वर्ड की ये ट्विटर, ट्वीट क्या मिल जाए, ऐसी जो ब्रेविटी, ब्रेविटी मतलब कम शब्दों में बात करना। तो आजकल क्योंकि सोशल मीडिया व्हाट्सएप का ज़माना है, हम कम शब्दों में हाय हेलो ओके में ही बात करना पसंद करते हैं। तो पीछे कितनी डेप्थ में मैंने वो चर्चा की थी वो दिखाने की जगह सिर्फ आपकी नहीं ये बोलते हैं कि डेमोक्रेसी बहुत ज़्यादा है और ये ख़राब है, ऐसा आउट ऑफ कंटेक्स्ट बुलाया जा रहा है। एनीवेज, उनकी बातों की पूरी हमने कॉलम में घुसने की ज़रूरत नहीं, यहाँ से हमने समझना ये है रोल ऑफ सोशल मीडिया, जहाँ पर ये भी कि डिबेट, रैशनैलिटी, लेंदी डिस्कशन वो कम हो रहे हैं और क्लिक बेटिंग के चक्कर में कई बार चीज़ों को तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है, जो हेल्दी डेमोक्रेटिक डिस्कशन के लिए अच्छी बात नहीं है। पेज नाइन पर उनके सामने काउंटर कॉलम कुछ अरुण मायरा ने कि नहीं भारत के अंदर ये किसानों की ये वो प्रॉब्लम है, बट बहुत काम का नहीं। थर्ड कॉलम वो है custodial torture, यानी पुलिस थाने में अपराधियों के साथ जो मारपीट, थर्ड डिग्री torture किया जाता है, कुछ बार अपराधी का मौत भी हो जाता है। Supreme Court ने एक आदेश दिया है कि सभी police स्टेशन में कंपलसरीली cctv camera रखने होंगे। उधर पूरा जो रिकॉर्डिंग होगा उसको क-, कम से कम बारह महीने तक रखना होगा, स्टोर रखना होगा। और अगर जो विक्टिम है, अपराधी है, वो उसकी कॉपी मांगे तो उसको देनी होगी वगैरह। लेकिन इस कॉलम में ये बताया गया है कि असल में चैलेंजेस क्या क्या आ सकती। पहला चैलेंज, police station में मान लीजिए एक दो रूम में cctv कैमरा लगाए हो, लेकिन किसी एक जगह पर न लगाए हो, ऐसे कोने में खोपचे में ले जाके ही अगर मारपीट की जाए तो वो कैमरा के ब्लाइंड स्पॉट में कैप्चर नहीं होगी। फिर कि ये बारह महीनों तक रिकॉर्डिंग रखना चाहिए, लेकिन हार्ड डिस्क करप्ट हो गया कुछ करके या ऑडियो वीडियो में कुछ छेड़खानी हो सकती है। एंड लास्टली मान लीजिए पूरे police स्टेशन में हर जगह चप्पे चप्पे पर cctv कैमरा लगा दिया जाए, लेकिन फिर भी पुलिस आदमी को जब अरेस्ट करे तो police स्टेशन लाने से पहले ही किधर सुनसान जगह पर जाके custodial torture दे दे तो पता कैसे चले। जब तक ऐसे पुलिसकर्मी, दोषी पुलिसकर्मियों को बहुत स्ट्रिक्ट सज़ा नहीं मिलेगी तब तक पुलिस का माइंडसेट चेंज नहीं होगा, ऐसा ये कॉलम का कहना है। So that was page nine column. अभी पेज टेन पे चले, कुछ काम का नहीं, सरकारी विज्ञापन। पेज इलेवन, पेज इलेवन भारत और बांग्लादेश की ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी। भारत के कूच बिहार के हल्दीबारी से लेके बांग्लादेश के चिलाहाटी, ये दो प्लेसेस के बीच एक ज़माने में 1965 तक रेलवे कनेक्टिविटी थी, लेकिन फिर वो बंद हो गई थी। अब मोदी सरकार और सामने हसीना सरकार मिलके इस रेल रोड को वाप, रेल रूट को वापस करने वाली है, जिससे कि कार्गो ट्रांसपोर्ट में और बेहतरी हो सके। फिर एनवायरनमेंट के रिलेटेड समाचार, कोई council on energy and environment and water, खैर वो उसको याद रखने की ज़रूरत नहीं, लेकिन रिपोर्ट याद रखने की ज़रूरत है। उन्होंने चर्चा की कि Microclimatic Zones, microclimatic zone यानी कोई डिस्ट्रिक्ट या तहसील या ऐसा इलाका जिसका हवामान क्लाइमेट आसपास के इलाकों से अलग होता है। तो काफ़ी सारी स्टडी करके पाया कि ऐसा बहुत सारी जगह भारत में हो रहा है कि एक जगह ड्रॉट होता है लेकिन आसपास तो फ्लड्स की परिस्थिति, और धीरे-धीरे ये भी रिवर्स हो रहा है। यानी कुछ डिस्ट्रिक्ट जहाँ पर पहले बहुत बाढ़ आती थी, अचानक से अब वहाँ पर सूखे अकाल की परिस्थिति, और ऐसे डिस्ट्रिक्ट जहाँ पहले अकाल होता था तो अचानक वो रिवर्स हो गया और अब वहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्लड्स आ रहे हैं। भारत के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उसमें से तीन चौथाई से ज़्यादा, 75% से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट ऐसे हो गए हैं कि वहाँ कोई ना कोई एक्सट्रीम वेदर इवेंट डिज़ास्टर आते ही रहते हैं। पिछले 50 सालों में भारत में बाढ़ कितनी आती थी तो ये 8 गुना ज़्यादा बाढ़ आने लगी है। पिछले 50 सालों में भारत में ये landslide, hailstorm, thunderstorm, cloud burst ये सब कितना होता था तो उससे 20 गुना बढ़ गया है। यानी ग्लोबल वार्मिंग के चलते ये सारी प्रॉब्लम्स आ रही है, इसको स्टडी करने की ज़रूरत। अगेन डिज़ास्टर मैनेजमेंट के आप जवाब लिखते हो, एनवायरनमेंट के जवाब लिखते हो, तो इंट्रोडक्टरी पार्ट में या कहीं बॉडी में थोड़ा फैक्ट्स का मसाला तड़का डालना जरूरी है तो ही अच्छे मार्क मिले। तो ऐसे कुछ आंकड़े याद रखने चाहिए। So that was page 11। आगे बढ़े पेज 12 पे। कल हमने देखा था कर्नाटक विधानसभा में गौ हत्या के विरोध में कानून, एंटी काउ स्लॉटर बिल, उसके बारे में गोवा सरकार ने कुछ चिंता व्यक्त की है, क्योंकि गोवा में बीफ यानी गौमांस शायद उसका प्रतिबंध नहीं है और वहाँ जो टूरिस्ट आते हैं तो उन सबको ये बीफ मिलता कहाँ से है? वो महाराष्ट्र और कर्नाटक वगैरह से लेके आते थे, लेकिन धीरे धीरे इन सब राज्यों के अंदर ऐसे काउ प्रोटेक्शन बिल बन रहे हैं तो इनकी इंडस्ट्री को कुछ प्रॉब्लम्स आ सकता है, ऐसा इनके इंडस्ट्रियल लीडर्स को लग रहा है। यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि हार्वर्ड और कैम्ब्रिज के लोग पूर्वांचल में विकास नहीं ला सकते, लोकल लोग ही ला सकते। इन अदर वर्ड्स वो ये कह रहे हैं कि ग्रास रूट इनोवेशन का महत्व है, जो उधर बैठा बैठा सब सलाह देते रहे कि ये करो और मनरेगा में साल में 500 बार कॉलम लिखता रहे द हिंदू में, तो उससे कुछ होगा नहीं। जो रियल प्रॉब्लम्स है वो तो लोकल आदमी समझते हैं। तो गांव वालों ने, किसानों ने, महिलाओं ने, यूथ ने आगे बढ़ के गवर्नेंस में हिस्सा लेना चाहिए और रिफॉर्म्स के लिए मदद करनी चाहिए। जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट ने ब्यूरोक्रेसी के सामने कुछ क्रिटिसिज्म किया है। उन्होंने ये पाया कि जम्मू कश्मीर अब ये जो यूनियन टेरिटरी बन गई है, इसके अफसर सब कुंभकर्ण जैसे हो गए, ठीक से काम नहीं करते, जब तक उनको कोर्ट से डांट नहीं मिले तब तक वो कोई फाइल पेश नहीं करते, रिपोर्ट नहीं देते। असल में इनको पैसा सैलरी कौन दे रहा है? टैक्स पेयर दे रहा है। तो ये टैक्स पेयर के पैसों की बर्बादी है। और इसका सोल्यूशन क्या है? जो टॉप मोस्ट उनकी अथॉरिटी है, जो मिनिस्टर या एडमिनिस्ट्रेटर या जो उनका डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी, जब तक उनको अकाउंटेबल नहीं बनाया जाएगा, उनको सज़ा नहीं मिलेगी, तब तक ये जो लोअर क्लरिकल स्टाफ है उनकी ये कुंभकर्णगिरी जारी रहेगी। फिर वो जम्मू कश्मीर का रोशनी एक्ट और उसमें जो लैंड स्कैम हुआ था, मैंने आपको बताया था, एक बार एक्सप्लेन सीरीज देख लेना, हर बार उसकी बॉल बाय बॉल कमेंट ही हमारे लिए काम की। Page thirteen explained series. Explained series में एक आईपीओ में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं, वो सब हमारे लिए काम का नहीं। फ्रांस के अंदर इस्लामिक रेडिकलाइजेशन के खिलाफ कानून बन रहा है, उसकी एक्सप्लेन सीरीज तो भाई वो तो कल ही हमने देख लिया था, कल का वीडियो देख लो। तीसरा है मलाना क्रीम। ये कोई ब्यूटी क्रीम नहीं है, मलाना क्रीम मतलब हिमाचल प्रदेश और उसकी मलाना वैली से बनने वाला चरस और उसमें टेट्रा हाइड्रो कैनाबिनॉल टीएचसी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो उसका सेवन करने पर बहुत ज़्यादा व्यक्ति को साइकोडोलिक वो जो भी मतलब किक मिलती होगी इसमें से वो बहुत मिलती है, इसलिए उसको मलाना क्रीम बोला जाता है। और शब्द प्रयोग हो रहा है ड्रग टूरिज्म। हिमाचल में वैसे तो सब एडवेंचर टूरिज्म के लिए जा सकते हैं कि माउंटेनियरिंग और रॉक क्लाइंबिंग वगैरह करें, लेकिन ड्रग टूरिज्म बढ़ रहा है कि लोग ये देश विदेश के लोग ऐसा ये नशीली दवाइयाँ खरीदने के लिए यहाँ पर जा रहे हैं। वैसे चरस बनता है कैनाबिस प्लांट से। कैनाबिस प्लांट को उगाना वैसे वहाँ के लोग करते हैं क्योंकि उनको अपनी जो भी टेक्सटाइल फुटवेयर वगैरह बनाने में उसके छिलकों का और टेक्सटाइल फाइबर का यूज़ करते होंगे, लेकिन उसमें से जब रेजिन निकाल के ये चरस बनाया जाए तो वो चीज़ इलीगल है as per the narcotic drugs and psychotropic substances act 1985। हाँ, तो सोचिए कि हिमाचल की Economy को बेहतर करने के लिए क्या किया जाए, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ अगर आप सोचें कि एडवेंचर टूरिज्म पर उनकी Economy चलती रहे तो कोरोना जैसे समय में लोग आएंगे नहीं, और फिर उनके भी जो गरीब लोग होंगे शायद ईमानदारी से जीना चाहते, लेकिन क्योंकि मजबूरी है तो फिर वो भी ऐसा चरस गांजा बनाना शुरू कर देंगे। So then what is the way forward? आप सोचिए, जीएस पेपर थ्री वो इंटरनल सिक्योरिटी और ड्रग ट्रैफिकिंग वगैरह के मसले। पेज फोर्टीन पर इंटरनेशनल समाचार। कोरोना की बॉल बाय बॉल कमेंट्री जारी है कि जैसे इंग्लैंड ने फाइज़र की वैक्सीन को अप्रूव किया, अब कनाडा ने भी कर दिया है। फिर कुछ हैकर्स अलग अलग वैक्सीन मेकर का डेटा चुरा रहे हैं, लेकिन ये सब अपने लिए काम का नहीं। इलॉन मस्क और उसकी कंपनी, एक तो टेस्ला नाम की इलेक्ट्रिक कार के लिए मशहूर है इलॉन मस्क, और दूसरी उसकी स्पेस एक्स कंपनी है जो कि ये रॉकेट लॉन्च स्पेस के सब काम देखता है। अब उन्होंने कुछ रॉकेट लॉन्च तो किया था लेकिन वो क्रैश हो गया। ऐसी नेगेटिव न्यूज़ खैर अपने लिए इतनी काम की नहीं। ऐसे ही बड़े उद्योगपतियों का नाम लिया है तो इलॉन मस्क के जैसा दूसरा कौन, मार्क जुकरबर्ग, फेसबुक कंपनी का मालिक। अमेरिका की अथॉरिटीज़ का ये कहना है कि फेसबुक ने इंस्टाग्राम को एक बिलियन डॉलर में खरीद लिया, व्हाट्सएप को 19 बिलियन डॉलर में खरीद लिया। तो अब सोशल मीडिया के नाम पर जो भी बड़ी चीज़ें हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ये सब का मालिक तो ये जकरबर्ग, तो ये एक प्रकार से मोनोपोली का निर्माण हो रहा है। इसलिए अमेरिकी अथॉरिटीज़ सोच रही है कि इसकी ओनरशिप को ब्रेकअप किया जाए, मतलब कि इसको सपोज उसकी शेयर होल्डिंग पर कुछ नियम कि ये संस्था को इतने इतने शेयर्स दिए जाएंगे और बंटवारा हो जाए, ताकि एक आदमी और एक ऑर्गेनाइजेशन के हाथ में ये सब ना रहे। खैर विशेषज्ञों का मानना है कि ऐसा शॉर्ट टर्म पीरियड में तो नहीं होगा, तो बहुत हमारे लिए अभी काम का नहीं। इंटरनेशनल न्यूज़ रिपोर्ट्स में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने 2019 की ग्लोबल हेल्थ एस्टिमेट रिपोर्ट जारी की है कि अलग-अलग कौन से कारणों से लोगों की मृत्यु हुई। तो पता चला जो टॉप 10 कारण होते हैं उसमें नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़, यानी जो एक से दूसरे में संक्रमण नहीं होता, जैसे डायबिटीज़ देखो, हार्ट अटैक देखो, तो वो टॉप 10 में से 7 तो ऐसे ही सब नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं। हमारे लिए रिपोर्ट काम की है क्या? बहुत ज़्यादा काम की नहीं, क्योंकि ऐसे पहले भी बहुत बार आया लेकिन कुछ प्रश्न निकले नहीं। लेकिन अगर मेडिकल साइंस आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है या फिर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं और ये मेडिकल, फार्मेसी, होम्योपैथी, आयुर्वेद सब एलाइड ब्रांचेस के साथ आप जुड़े हैं, तो ऐसे कुछ रिपोर्ट्स और चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। जहाँ तक UPSC प्रीलिम का सवाल है तो हमें तो प्राइमरीली कि ये कौन से फंगस से होते हैं, वायरस से होते हैं, वो सब पब्लिक हेल्थ केयर टाइप की साइंटिफिक थियरी और प्रेजेंट स्टेटस के लिए कौन-कौन सी योजना है उसके आसपास थोड़ा अंदाज हो तो मोर देन सफिशिएंट। पेज 15 पे चले। Economy, सरकार को जब भी पैसा बोरो करना हो तो वो बाज़ार में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ यानी जीसेक सरकारी प्रतिभूतियां जारी करवाता है। अब भारत में तो करते ही होंगे और उनको करीब 7-8% ब्याज पे मिलता भी होगा। अब सरकार ये सोच रही है कि क्यों ना हमारी government security global bond market में लिस्ट करवा दी जाए, ताकि जो नॉन रेसिडेंट इंडियन इन्वेस्टर हैं वो भी उसमें इन्वेस्ट करें और हमें पैसा मिल के आए। और हो सकता है शायद बाहर के बाज़ार में हांगकांग, सिंगापुर या अमेरिका में सस्ते ब्याज पर भी निवेशक उसमें राज़ी हो जाएं। खैर ये सब प्रपोजल स्टेज पे है, तो जब तक फाइनलाइज नहीं होता बहुत इसमें दिमाग लगाने का फ़ायदा नहीं। EPFO, employees provident fund organisation, काम क्या है? जो मजदूर होते हैं उसकी तनख्वाह का कुछ पैसा काटेंगे, उसका जो मालिक है उसने अपने पॉकेट से कुछ पैसा कंट्रीब्यूट करना होगा और ऐसा सब पैसा EPFO में जाएगा। EPFO उसको अलग-अलग गवर्नमेंट सिक्योरिटी शेयर बॉन्ड में इन्वेस्ट करेगा और फिर उसकी अलग-अलग योजनाएं चलेगी कि प्रोविडेंट फंड मिलेगा, पेंशन मिलेगा, इंश्योरेंस मिलेगा।
अब मुद्दा कुछ ये हुआ, ये ईपीएफओ फंड में आपने जो पैसा रखा है उसमें ये एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड हर साल आपको ब्याज मिलता है। एक प्रकार की समझो कि लॉन्ग टर्म की फिक्स डिपॉजिट है आपकी। 2019-20 में ईपीएफओ ने तय किया था कि 8.5% ब्याज देंगे, लेकिन फिर कोरोना क्राइसिस और इन लोगों ने आईएलएफएस नाम की एक कंपनी में इन्वेस्ट किया था और वहाँ बहुत सारे फाइनेंशियल स्कैम हुए। तो ईपीएफओ वाले सोच रहे थे कि ये जो साढ़े आठ प्रतिशत ब्याज है, 8.5%, वो एक बारी में देने की बजाय उसको इंस्टॉलमेंट में देते हैं कि पहले मान लो 8.15% देंगे और बाकी का 0.35% बाद में देंगे। स्वाभाविक है ऐसा सब होगा तो मजदूर विरोध करेंगे। तो ये जो इंटरेस्ट रेट को स्प्लिट करने की बात थी उसको स्क्रैप कर दिया, यानी पूरा ही जो ब्याज है वो एक साथ ही साढ़े आठ परसेंट वो मजदूर के ईपीएफ अकाउंट में जमा हो जाएगा। तो ऐसे जो प्रपोजल असल में पास नहीं हुए तो हमने झंडा लेकर उसको तैयार करने की कोई ज़रूरत नहीं। असल में ये मुद्दा काम का बनता ही नहीं क्योंकि ये तो प्रपोजल ही रिजेक्ट हो गया। आप पाएंगे ईपीएफओ में पहले भी ऐसा बहुत बार हुआ है। Budget में सरकार कुछ बोलती है कि उसमें पैसा विड्रॉ किया तो इतना इनकम टैक्स लगाएंगे, नहीं लगाएंगे। कुछ बार की इतने महीने बाद पैसा विड्रॉ किया तो ये पेनल्टी लगेगी, नहीं लगेगी। हर बार मजदूर संघ उसका विरोध करते हैं, सरकार फिर उसको वापस ले लेती है। तो ईपीएफओ के ऐसे जितने भी रिफॉर्म्स आए देख के तुरंत हम लोग लपक जाएं कि ये एग्ज़ाम के लिए बहुत काम की चीज़ है, भाई कोई काम की चीज़ नहीं, छोड़ो इसको। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी सीसीआई, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के नीचे एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, इन्होंने पाया, वैसे तो बहुत बार इन्होंने यही पाया है कि सीमेंट इंडस्ट्री में कार्टेलाइजेशन है, यानी ये अंबुजा सीमेंट या संघी सीमेंट या जितने भी आपस में मिल के प्राइस फिक्स कर देते हैं कि सपोज एक बोरी बारह सौ रुपये से कम में नहीं बेचनी, भले हमको सस्ते में हमारे सौ रुपये में ही उत्पादन खर्च होता हो। तो अब सीसीआई के अफसरों ने यहाँ पर रेट डाली है और स्वाभाविक रेट डालेंगे तो शेयर बाज़ार में निवेशक सोचेंगे अब ये कंपनियों के प्राइस बहुत, सीसीआई बोलेगी कि सस्ते में बेचो और फिर हमें प्रॉफिट नहीं होगा, तो शेयर बाज़ार में भी सीमेंट कंपनियों के दाम गिर जाएंगे। तो ये सब तो लॉजिकल चीज़ें हैं, इसको हमने पढ़ने की ज़रूरत नहीं। कुछ समय पहले हमने देखा भारत और बांग्लादेश के बीच कुछ रेल रूट वापस शुरू कर रहे हैं। उसी तरह भारत और नेपाल के बीच एक एयर बबल एग्रीमेंट साइन हो रहा है, जिससे फ़ायदा ये होगा कि भारत और नेपाल के जो सिटीजन है वो आपस में एयर ट्रैवल करना हो तो आसानी से कर सके, वो मतलब जो भी उनकी ट्रैवल की वीज़ा या जो करना होगा सुधार किया जाए। असल में क्या एग्रीमेंट है बहुत दिमाग लगाने की अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर काम का होगा कुछ या एक्सप्लेन सीरीज़ में आएगा दो तीन दिन बाद तो देख लेंगे। केंद्र सरकार IRCTC railway catering tourism corporation का डिसइन्वेस्टमेंट कर रही है, उसकी बॉल बाय बॉल कमेंट्री काम की नहीं। यूपीएल नाम की एक एग्रीकल्चर पेस्टिसाइड वगैरह बनाने की कंपनी, उसमें किसी विसल ब्लोअर मतलब कंपनी का कर्मचारी, उसने कुछ धांधली के बारे में रिपोर्ट लीक किया, कंट्रोवर्सी काम की नहीं। टाटा ग्रुप, उसमें एक तरफ रतन टाटा है और दूसरी तरफ है शापूरजी पलोनजी ग्रुप, जहाँ पर साइरस मिस्त्री है। आपस में इनका बहुत टाइम से ईगो क्लेश चल रहा था। अब ये शापूरजी पलोनजी ग्रुप कहता है कि टाटा सन में हमारे जो शेयर्स हैं उसके एवज में हमको नीचे वाली कंपनियां जैसे टाटा कंसल्टेंसी वगैरह में इतने प्रोपोर्शनेट शेयर दो या इतने हज़ार करोड़ रुपए दो, ऐसी एक कंट्रोवर्सी चल रही है जो भी हमारे लिए काम की नहीं। क्योंकि कोरोना वैक्सीन धीरे धीरे अलग अलग देश में यूज़ हो रहे हैं तो स्वाभाविक है अब जनता मौज में आ जाएगी और दे धनाधन बाहर घूम के ट्रैवलिंग करते हैं तो पेट्रोल डीजल की मांग बढ़ने वाली है। उस हिसाब से पेट्रोल डीजल के प्राइस और बढ़ेंगे, ऐसे ही सब एक्सप्लेन सीरीज। भाई ये तो लॉजिकल है, इसमें इतना दिमाग क्या लगाना है। पेज 16 पे चले, स्पोर्ट्स में कुछ काम का नहीं। तो ये था आज का शुक्रवार का अखबार।